मुझे गाईज दिस इस शाश्वत और आप देखे रहे हैं टेख फाइबर तो आज की इस वीडियो में आप लोग बता हूँ क्या आप लोग कैसे अपने अंड्रोइड स्मार्ट फोन पर जब कर रहता है गुगल क्रोम उसके अंदर आप लोग डार्क मोड इनेवल कर सकते हो यस यह डार्क मोड जो है वो मतलब काफी जादा मैं कह सकता हूँ आप लोग को जैसे यूटूब आप के अंदर देखने हो मिलता है वैसा ही डार्क मोड है चलो या रभ इसको इनेवल करते हैं हम लोग अपने गूगल क्रोम के अंदर सो या गाईज विरा स्टेवल सिंग तो अभी तक नहीं आया लेकिन यह जो डार्क मोड है वो अब फाइनली हम लोग को देखने हो मिलता है क्रोम कैनरी के अंदर क्रोम कैनरी एक्चली बीटा वर्जिन है क्रोम स्टेबल का इसके अंदर आप लोग को लेटेस्ट चीज़े मिल जाती है जो भी क्रोम कर रहा है तो यहाँ पे अभी अब लोग को मैं बता देता हूँ कि जो डाक मोड है उसको इनेबल कर सकते हैं तो फिस सबसे बड़े तो आप लोग मैं लिंक नीचे दे दूँगा क्रोम कैनरी की प्ले स्टोर पहीं मिलता है आप लोग जा के इसको डाउनलोड करो डाउनलोड करने के बाद आपको जाना है यहाँ पे chrome colon slash slash flags में and then करना है enter फिर जैसे आप लोग enter करते हो आपके सामने chrome flags का पूरा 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 पेज आ जाता है और आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मैं जो version यूज़ कर रहा हो है 75.0.3737 तो फिर यह वाला version मेरा भी है आप पता नहीं आप ल version यूज़ कर रहा हूं अब लोगों करना कहा है यहाँ पे आप लोगों को search flags पर टाइप करना है dark तो dark search करना है and then enter करना है अब हम लोगों को सामने दो flags देखने हो मिल रहा है android web contents dark mode और android chrome ui dark mode तो यहाँ पे chrome canary की settings दिखा देता हूं तो settings में जाने के लिए आपको tap को नबढ़ता है 3.menu and then settings में अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हो basics group के अंदर तो आप लोगों को यहाँ पे dark mode देखने हो नहीं मिल रहा बात करते यह advanced में तो फिर advanced के अंदर भी आप लोगो को कोई भी dark mode नही देखने हों मिल रहा अब हम लोग इसको enable कैसे करेंगे तो यहाँ पे आपको जो flag देखने हों मिल रहा है android chrome ui dark mode तो इसको आपको करना है default से enable and then यहाँ पे आपको कर देना है relaunch now तो relaunch now करने बाद अभी भी आप लोगो को इसके अंदर dark mode देखने हों नहीं मिलेगा एक बा आप लोगों करना के है अपने chrome browser को recent panel से निकाल देना है पुरी तरह से and then वापस relaunch करना है chrome canary को तो chrome canary को अब हम लोग open करेंगे तो as you can see थोड़ा बहुँ डार्क mode हम लोगो change होता बाद दिख रहा है address bar है और चलते हैं अब हम लोग settings के अंदर तो settings के अंदर जाते हैं हम लोग और यहां पर देखते हैं तो अब मैं आप लोग बताता हूं आप लोगो यह मिलेगा कहा से तो basics group के अंदर आप लोग देख सकते हो dark mode इधा नीचे है मतलब कि मुझे थोड़ा और स्क्रोल करते है यह रहा dark mode तो इसको आपको करना है tap and then इधर से आप लोग off on कर सकते इस switch से तभी जैसे कि हम इने off यह रहा आपका normal देशी white color का chrome और जैसे आप लोग इसको टैप करते हो वैसे बन जाएगा यह dark mode आपको जैसे YouTube के अंदर देखने हो मिलता है YouTube app के अंदर तो यहां पर मैं YouTube app भी open करके आप लोगो comparison दिखा देता हूं as you can see दोनों के अंदर थो अभी के लिए हम लोगों को यही देखने हो मिल रहा है और जहां तक हम लोग open करते normal stable chrome जो यह रहा stable chrome as you can see तो यहां पर about chrome में आपको दिखा देता हूं यह dark mode वाला जो है वो है chrome canary और यहां पर right side में जो है वो मेरे है chrome stable तो यहां पर settings के अंदर मैं आपको दिखा देता तो settings and then about chrome as you can see अलग है यह chrome normal वाला और जो dark mode जिसके उपर चल रहा है वो है chrome canary और यह भी मत देख लेना कि यह मैं oneplus यूज कर रहा हूं actually यह मेरा Zenfone Max Pro है जिसके उपर मैं oxygen OS यूज कर रहा हूं तो अभी मैं आप लोग बता रहेता हूं इन दोनों में difference क्या है तो अभी ह colon slash slash flags तो chrome flags बने open कर लिया यहां पे भी normal वाले chrome में और फिर यहां पे हम लोग search करेंगे dark mode के लिए तो अभी भी आप लोग देख सकते हो इसके अंदर आप लोग को no matching experiments देखने हो मिल रहा है मतलब कि अभी तक यह roll out नहीं हुआ है तो roll out होने में I think थोड़ा सा time लग जाए वेल विंडोज I think Windows या फिर Mac के लिए roll out कर दिया गया है dark mode तो आप लोग उन पे भी use कर सकते हो अगर आप लोग को नहीं मिल रहा है तो आप लोग ऐसे dark या फिर सर्च करके आप लोग ढूंड सकते हो मैंने अभी तक इतने दिनों से Windows को हाथ तक नहीं लेगा है तो मुझे सेकेंड फ्लैक दिखा था यहां पे डार्क वाला एंडूइड वेब कंटेंस डाक मोड तो मैं इसको करता हूं कि आप लोग इनेबल मत करना क्योंकि यह जो है अभी भी तूटा हुआ है थोड़ा बहुत मैं अभी भी इसको डेवलोप्मेंट चाहिए तो रिलाउंच नही मिल रहा है ऐसा लेकिन एक बार मैं आगर रिफ्रेश करूं तो फिर थोड़े बहुत आप लोग को यहां पे कलर उड़े वे दिख रहे हैं किसी को कलर जो है वो नेगेटिव आप लोगो देखने हों मिल रहे है तो कुछ-कुछ वीडियो के आप लोग को आपको ऐसी देख प्लीज में जा चुके हैं तो बस अब जाओ इसको इसको इस्टाल करो और मैं आप लोग अस्टेबल वर्जिन में मिल जाएगा तो आप लोग इसको यूस करना तो बस अब इस वीडियो में आपको उन्ही वीडियो में तब तक लिए बाइटादा स्यू होप कि आप लोग एक सेट करते हैं सेट को सब्सक्राइब करते हैं चैनल को साइशत्थ बैल आकन को भी दबा देना जिससे अभी मैं कोई भी एक नया सीडियो स्टार्ट करऊ तब आ लोग को उसके सबसेफेले नोडिफिकेशन आजाए और आप लोग उस सीजन का फायदा उठा सको तो या इसे नोब बस इतना है आपको मिलता होने नहीं वीडियो में तब सेगे बाइ टाड़ा सी यू मिलता आप लोगों नहीं वीडियो में बाइ एंड टेक कियर झाल झाल